अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य पूर्वार्धे पञ्चदशाधिकशततमः सर्गः। श्रीवसिष्ठ उवाच। महाकर्ता महाभोक्ता महात्यागी भवानघ। सर्वाः शङ्काः परित्यज्य धैर्यमालम्ब्य शाश्वतम्। श्रीराम उवाच। किमुच्यते महाकर्ता महात्यागी किमुच्यते? किमुच्यते महाभोक्ता? सम्यक् कथय मे प्रभो। श्रीवसिष्ठ उवाच। एतद्व्रतत्रयं राम पुरा चन्द्रार्धमौलिना। भृङ्गीशाय तु सम्प्रोक्तं येनासौ विज्वरः स्थितः। सुमेराबुत्तरे शृङ्गे पूर्वं शशिकलाधरः। अतिष्ठदग्निसङ्काशे समग्रपरिवारवान्। तमपृच्छन्महातेजास्तनुविज्ञानवान् स्थितः। भृङ्गीशः प्रणतो राम बद्धाञ्जलिरुमापतिम्। भृङ्गीश उवाच। भगवन् देवदेवेश सर्वज्ञ परमेश्वर यदहं परिपृच्छामि कृपया तद्वदाशु मे। संसाररचनां नाथ तरङ्ग तरलामिमाम् अवलोक्य विमुह्यामि तत्त्वविश्रान्तिवर्जितः। कमन्तर्निश्चयं कान्तमुररीकृत्य सुस्थितम्। अस्मिन् जगज्जीर्णगृहे तिष्ठामि विगतज्वरम्। ईश्वर उवाच। सर्वाः शङ्काः परित्यज्य धैर्यमालम्ब्य शाश्वतम्। महाभोक्ता महाकर्ता महात्यागी भवानघ। भृङ्गीश उवाच। किमुच्यते महाकर्ता महाभोक्ता किमुच्यते? किमुच्यते महात्यागी? सम्यक् कथय मे प्रभो।
ईश्वर उवाच। धर्माधर्मौ महाभाग शङ्काविरहिताक्षयः। यः करोति यथा प्राप्तौ महाकर्ता स उच्यते। रागद्वेषौ सुखं दुःखं धर्माधर्मौ फलाफले। यः करोत्यनपेक्षेण महाकर्ता स उच्यते। मौनवान्निरहं भावो निर्मलो मुक्तमत्सरः। यः करोति गतोद्वेगं महाकर्ता स उच्यते। शुभाशुभेषु कार्येषु धर्माधर्मैः कुशङ्कया मतिर्न लिप्यते यस्य महाकर्ता स उच्यते। सर्वत्र विगतस्नेहो यः साक्षिवदवस्थितः। निरीच्छं वर्तते कार्ये महाकर्ता स उच्यते। उद्वेगानन्दरहितः समया स्वच्छया धिया। न शोचते यो नोदेति महाकर्ता स उच्यते। यथार्थकाले मतिमानसंसक्तमना मुनिः। कार्यानुरूपवृत्तस्थो महाकर्ता स उच्यते। उदासीनः कर्तृतां च कर्माकर्माचरंश्च यः। समं यात्यन्तरत्यन्तं महाकर्ता स उच्यते। स्वभावेनैव यः शान्तः समतां न जहाति वै। शुभाशुभं ह्याचरण्यो महाकर्ता स उच्यते। जन्मस्थितिविनाशेषु सोदयास्तमयेषु च सममेव मनो यस्य महाकर्ता स उच्यते। न किञ्चन द्वेष्टि तथा न किञ्चिदभिकाङ्क्षति। भुङ्क्ते च प्रकृतं सर्वं महाभोक्ता स उच्यते।
नादत्तेऽप्याददानश्च नाचरत्याचरन्नपि। भुञ्जानोऽपि न यो भुङ्क्ते महाभोक्ता स उच्यते। साक्षिवत् सकलं लोकव्यवहारमखिन्नधीः। पश्यत्यपगतेच्छं यो महाभोक्ता स उच्यते। सुखैर्दुःखैः क्रियायोगैर्भावाभावैर्भ्रमप्रदैः। यस्य नोत्क्रामति मतिर्महाभोक्ता स उच्यते। जरामरणमापच्च राज्ये दारिद्र्यमेव च। रम्यमित्येव यो वेत्ति महाभोक्ता स उच्यते। महान्ति सुखदुःखानि यः पयांसीव सागरः। समं समुपगृह्णाति महाभोक्ता स उच्यते। अहिंसा समता तुष्टिश्चन्द्रबिम्बादिवांशवः। नोप यस्माच्चोपयाता महाभोक्ता स उच्यते। कट्वं ललवणं तिक्तममृष्टं मृष्टमुत्तमम्। अधमं योत्ति साम्येन महाभोक्ता स उच्यते। सरसं नीरसं चैव सुरतं विरतं तथा। यः पश्यति समं सौम्यो महाभोक्ता स उच्यते। क्षारे खण्डप्रकारे च शुभे वाप्यशुभे तथा। समता सुस्थिरा यस्य महाभोक्ता स उच्यते। इदं भोज्यमभोज्यं चेत्येवं त्यक्त्वा विकल्पितं। गताभिलाषं यो भुङ्क्ते महाभोक्ता स उच्यते। आपदं सम्पदं मोहमानन्दमपरं परं। यो भुङ्क्ते समया बुद्ध्या महाभोक्ता स उच्यते।
धर्माधर्मौ सुखं दुःखं तथा मरणजन्मनि धिया येनेति सन्त्यक्तं महात्यागी स उच्यते। सर्वेच्छाः सकलाः शङ्काः सर्वेहा सर्वनिश्चयाः धिया येन परित्यक्ता महात्यागी स उच्यते। देहस्य मनसो दुःखैरिन्द्रियाणां मनः स्थितेः नूनं येनोज्झिता सत्ता महात्यागी स उच्यते। न मे देहो न जन्मापि युक्तायुक्तेन कर्मणि इति निश्चयवानन्तर्महात्यागी स उच्यते। येन धर्ममधर्मं च मनो मननमीहितं सर्वमन्तः परित्यक्तं महात्यागी स उच्यते। यावती दृश्यकलना सकलेयं विलोक्यते सा येन सुष्ठु सन्त्यक्ता महात्यागी स उच्यते। इत्युक्तं देवदेवेन भृङ्गीशाय पुरानघ एतां दृष्टिमवष्टभ्य तिष्ठ राम गतज्वरः। नित्योदितं विमलरूपमनन्तमाद्यं ब्रह्मास्ति नेतरकलाकलनं हि किञ्चित्। इत्येव भावय निरञ्जनतामुपेतो निर्वाणमेहि सकलामलशान्तवृत्तिः। अनामयं ब्रह्म समस्तकल्पकार्यैकबीजं परमात्मरूपम्। बृहच्च तद्बृंहित सर्वभावं खमस्ति भातीह यदङ्ग किञ्चित्। अन्यत् क्वचित् किञ्चिदिदं कदाचिन्न सम्भवत्येव सदप्यसच्च। इत्येव साधो दृढनिश्चयोऽन्तः स्थित्वा गताशङ्कविलासमास्व।
अन्तर्मुखः संसततं समस्तं कुर्वन् बहिष्ठं खलु कार्यजातम्। न खेदमायासि कदाचिदेव। निराकृताहं कृतितामुपैषि। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणे पूर्वार्धे व्रतत्रयनिरूपणं नाम पञ्चदशाधिकशततमः सर्गः। अब आगे इस Yoga Vasistha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के पूर्वार्ध के 115वें सर्ग में भृंगीश जी के प्रति महादेव जी के द्वारा महाकर्ता, महाभोक्ता और महात्यागी के लक्षणों का निरूपण किया गया है। श्री वशिष्ठ जी कहते हैं, हे श्री राम, किसी समय की बात है कि सुमेरु पर्वत के अग्नि सदृश उत्तरीय शिखर पर अपने समस्त परिवार के साथ भगवान शंकर विराजमान थे। अपने परिवार के साथ बैठे हुए उमापति से साधारण आत्मज्ञान रखने वाले महान तेजस्वी और विनम्र सेवक भृंगीश ने, जो वहीं पर उपस्थित था, उसने हाथ जोड़कर प्रणाम करते हुए अंजलि बांधकर पूछा, हे भगवन, हे महाराज, इस क्षण भंगुर जगत रूपी घर के अंदर विश्राम सुख से किस आंतरिक निश्चय का अवलंबन करके मैं समग्र चिंता ज्वर से मुक्त होकर निश्चल रूप से स्थित रह सकता हूँ? ऐसा कोई उपाय, ऐसा कोई ज्ञान मुझे बताइए। भगवान शंकर बोले, हे अनघ, हे निष्पाप, तुम समस्त शंकाओं से रहित होकर अविनाशी अचल धैर्य का आलंबन करके महाकर्ता, महाभोक्ता और महात्यागी हो जाओ, फिर निश्चिंत हो जाओगे। भृंगीश ने कहा, प्रभो, ऐसे वे कौन से लक्षण हैं जिनकी प्राप्ति हो जाने पर पुरुष महाकर्ता और महाभोक्ता तथा महात्यागी कहा जा सकता है? कृपा करके उन्हें मुझसे भली भांति कहिए। भगवान शंकर बोले, महाभाग, सावधान होके सुनो। अहमता, पाप और मात्सर्य से रहित जो मननशील पुरुष उद्वेग रहित होकर शास्त्र विहित क्रियाओं का अनुष्ठान करता है, वह महाकर्ता कहा जाता है। जो कहीं पर भी स्नेह नहीं रखता और जो साक्षी के सदृश निर्विकार रहता है और जो न्याययुक्त प्राप्त कार्य का निष्काम भाव से आचरण करता है, वह पुरुष महाकर्ता कहा जाता है। उद्वेग और हर्ष से रहित जो पुरुष निर्मल समबुद्धि से शोकजनक परिस्थितियों में भी शोक नहीं करता और हर्षजनक परिस्थितियों में हर्ष नहीं करता, वह महाकर्ता कहा जाता है। हर्षस्थान सहस्राणि, भयस्थान शतानि च। दिवसे दिवसे मूढ़म आविशन्ति न पंडितम। जो ज्ञानवान मुनि अपने प्रारब्ध से जिस समय जो भी कोई न्यायोचित कार्य प्राप्त हो जाए, उस समय उस कार्य को आसक्ति रहित होकर करता है, वह महाकर्ता कहा जाता है। जन्म, स्थिति और विनाश में तथा उत्पत्ति और विनाशशील पदार्थों में जिसका मन समता से युक्त रहता है, अर्थात निरंतर समता में स्थिर रहता है, वह महाकर्ता कहा जाता है। जो किसी से द्वेष नहीं करता, जो किसी की अभिलाषा नहीं करता और जो प्रारब्ध के अनुसार न्याय युक्त प्राप्त हुए सारे पदार्थों का उपभोग करता है, वह महाभोक्ता कहा जाता है। जो पुरुष अहंकार से रहित और परमात्मा में स्थित होने के कारण न्यायपूर्वक इंद्रियों से विषयों का ग्रहण करता हुआ भी ग्रहण नहीं करता, और कर्मों का आचरण करता हुआ भी आचरण नहीं करता, एवं पदार्थों का उपभोग करता हुआ भी उपभोग नहीं करता, अर्थात अपने साक्षी कूटस्थ चैतन्य के रूप में सदा स्थित रहता है, वह महाभोक्ता कहा जाता है। जो पुरुष बुद्धि की खिन्नता से रहित होकर साक्षी के सदृश समस्त लोक व्यवहारों का किसी प्रकार की इच्छा के बिना अनुभव करता है, वह पुरुष महाभोक्ता कहा जाता है। जैसे समुद्र नाना प्रकार की नदियों के जल को समान रूप से ग्रहण करता है, वैसे ही जो मनुष्य न्याय से प्राप्त बड़े बड़े सुख और दुखों को समान रूप से ग्रहण करता रहता है, वह महाभोक्ता कहा जाता है। जो पुरुष कड़ुए, खट्टे, मीठे, नमकीन, तीते, खारे, स्वादु अथवा अस्वादु भी जो कुछ भी प्राप्त हो, न्याय से प्राप्त अन्न को समान बुद्धि से खा लेता है, वह महाभोक्ता कहा जाता है। काम्य कर्म, निषिद्ध कर्म और सुख, दुख, जन्म और मृत्यु का जिसने विवेक पूर्वक सर्वथा त्याग कर दिया है, वह महात्यागी कहा जाता है। संपूर्ण इच्छाओं, समस्त संशयों, वाणी, मन और शरीर की सभी चेष्टाओं तथा संपूर्ण सांसारिक निश्चयों का जिस पुरुष ने विवेक पूर्वक सर्वथा त्याग कर दिया है, वह महात्यागी कहा जाता है। यह जितनी भी संपूर्ण दृश्य रूप मन की कल्पना दिखाई दे रही है, उसका जिस पुरुष ने अच्छी तरह से त्याग कर दिया है, वह महात्यागी कहा जाता है। हे निष्पाप श्री राम देव देवेश महादेव भगवान शंकर ने बहुत दिन पहले भृंगीश को इस तरह का उपदेश दिया था।
हे श्री राम, सदा प्रकाशमान, निर्मल स्वरूप, आदि और अंत से शून्य, केवल परब्रह्म ही है। ब्रह्म से अतिरिक्त कुछ भी पदार्थ नहीं है, क्योंकि इस संसार में जो कुछ भी प्रतीत होता है, वह सब कुछ कल्पों की कल्पना के कार्य का एकमात्र मूल कारण निर्विकार परमात्म स्वरूप परब्रह्म ही है। वह परमात्मा बड़े बड़े अनेक सर्गों से विशाल आकार वाला होने पर भी वास्तव में आकाश के समान निराकार ही है। त्रिपादस्यामृतं दिवि पादोऽस्य विश्वा भूतानि त्रिपादस्यामृतं दिवि। एतावानस्य महिमा अतो ज्यायांश्च पुरुषः। अतो ज्यायांश्च, इससे भी बड़ा है। कहीं पर कुछ भी पदार्थ, फिर चाहे वह स्थूल हो, सूक्ष्म हो अथवा कारण रूप हो, सदा एक रस परब्रह्म से भिन्न किसी तरह भी नहीं हो सकता। इसलिए तुम, मैं सदरूप ब्रह्म ही हूँ। इस प्रकार का अपने अंदर निश्चय करके स्थित रहो। श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण भी कहते हैं, तस्मादज्ञान संभूतम हृस्थं ज्ञानासिनात्मनः छित्त्वैनं संशयं योगम् आतिष्ठ उत्तिष्ठ भारत।